जिया ने Fukra insaan को I love you बोल दिया यार। वो लोग दोनों ऐसे ही बातचीत कर रहे थे तो मजाक मजाक में पहले Fukra insaan उनको बोले यही होता है जब इंसान का मतलब निकल जाता है दूसरे इंसान से। तो जिया बोलती है ए, क्या मतलब बे, मतलब क्या निकाला मैंने? तो फुकरा बोले मतलब तो तुझे पता है मैंने तेरा कौन सा निकाला है। जिया उनसे पूछी कौन सा? तो Fukra insaan उनको बोले जब तू bigg boss के घर से बाहर निकलेगी तो एक बार तू thank you का डीएम जरूर करेगी, ये याद रखियो, बहुत कॉन्फिडेंस से बता रहा हूं मैं। तो जिया बोली thank you का क्या, I love you का डीएम भेजूंगी तुझे। तो फुकरा बोले वो तो यही भेज दे। तो जिया बोल भी दी यहाँ डीएम नहीं है तो डायरेक्ट बोलती हूँ तुझे I love you. And वो लोग दोनों थोड़ा सा हंसने लगते हैं एंड कुछ सेकंड्स बाद Fukra insaan पीछे से बोलते हैं मजाक मजाक में इंसान अपनी फीलिंग्स बोल ही जाता है। Now I personally think वो जो मतलब के बारे में Fukra insaan यहाँ बात कर रहे थे कहीं ना कहीं उनको थोड़ा सा हिंट हो गया है कि जब भी जिया नॉमिनेट होती है तब वो उनके पास आने लगती है, तो यही मतलब के बारे में वो कहीं ना कहीं रेफर कर रहे थे।